हेलो स्टूडेंट्स, पुनः स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gopal study point में। और स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट वीडियो सेशन में हम कवर करा रहे थे टेंथ क्लास का जो बोर्ड परीक्षा प्रश्न पत्र था 2022 का, वो हमारा था सेट नंबर वन, यानी कि जिसका कोड था eight two two A V का। और इसके हमने कुछ क्वेश्चंस करा चुके थे। आप यहाँ पर देखेंगे हमने फोर्थ क्वेश्चन के थर्ड पार्ट तक क्वेश्चन हो चुके थे। अभी इससे आगे के क्वेश्चंस हम इस पार्ट में लेकर आए हैं और यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर इस पार्ट के हम कराएंगे। ये जैसा कि ये पार्ट हमारा बचा हुआ है, ये रचना वाला क्वेश्चन है तो इसको कराएंगे इस पार्ट में। तो जल्दी से जल्दी वीडियो का लिंक आप सभी अपने फ्रेंड्स के पास में शेयर कर देंगे। जो भी बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, टेंथ क्लास में हैं, तो सभी के पास में लिंक को शेयर कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इस चैनल, इस प्लेटफॉर्म से जोड़ने की कोशिश करेंगे। और इसी इसी प्लेटफॉर्म पर आपको बाकी वीडियो भी आपको अवेलेबल होगी जल्दी से जल्दी। लेकिन सबसे पहले आप यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का फोर पार्ट को आज हम इसमें कराएंगे। तो यहाँ सबसे पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, 5.8 सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखा खंड खींचना है और इसे चार अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित कीजिए और दोनों भागों की हमें माप भी लिखनी है। तो अब क्वेश्चन को मैं इसको अलग रख देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए हमें किसका यूज़ करना पड़ेगा, हमें स्केल और हमें प्रकार का यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ हमारा क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर फोर और फोर का फोर पार्ट होगा। देखिए फोर का फोर पार्ट होगा। अभी यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले, यहाँ पर जैसे आप देखेंगे सबसे पहले कि सबसे पहले हमें एक रेखाखंड खींचना है 5.8 सेंटीमीटर का। तो यहाँ सबसे पहले हम एक रेखाखंड खींच लेते हैं जिसकी माप होगी 5.8 सेंटीमीटर। तो 5.8 सेंटीमीटर का यहाँ पर हमने एक रेखाखंड खींच लेते हैं। यहाँ से यहाँ तक की माप होगी हमारी 5.8 और इसको मैं नाम दे देता हूँ ए एंड बी। तो इस रेखाखंड की लंबाई कितनी होगी, 5.8 सेंटीमीटर। तो अभी हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप के लिए हमें क्या करना है कि इस रेखा को हमें चार अनुपात तीन के अनुपात में बांटना है। तो हमें जो रेशो दिया है उसको देखना है कि फोर रेशो थ्री, इन दोनों को ऐड कर लीजिए, four plus three is equal to क्या होगा, सेवन। तो यहाँ बिंदु ए से एक हम किरण ड्रॉ करेंगे जो कि न्यून कोण बनाती हुई एक किरण खींचेंगे। एक कोई भी एक किरण हमने इस तरह की कोई एक किरण खींच ली है और इस किरण को हम यहाँ पर सात हुआ तो इस किरण को हम सात बराबर भागों में बांटते हुए एक, एक यानी कि चाप लगाएंगे जो कि हमारा सात बराबर भागों में बांटेगा। तो इस तरह से हम कोई भी एक निश्चित दूरी यदि हम इसमें भर लें और जिससे कि सात बराबर भाग हमारे बन जाए, तो इस तरह से यहाँ पर रख के और ऐसे हम चाप लगाते जाते हैं। फिर आगे जाएंगे, फिर ऐसे चाप लगाएंगे, फिर अगेन आगे जाएंगे, फिर यहाँ से ऐसे चाप लगाएंगे।
और इस तरह से हम लगाते चले जाएंगे जब तक हमारे सात पार्ट कंप्लीट नहीं हो जाते हैं। तो देखिए कितना होगा, यहाँ से A one, A two, A three, A four, A five, A six and यहाँ पर पूरा पूरा एग्जैक्टली देखो हमने ए सेवन काट लिया है। तो इसको लिख लेते हैं, ये पार्ट होगा हमारा ए वन, ये हमारा ए टू होगा, ये हमारा ए थ्री, ये हमारा ए फोर, ये हमारा ए फाइव, ये हमारा ए सिक्स और ये हो जाएगा हमारा ए सेवन। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि हमें ए सेवन से इस बी को मिला लेना है। तो ए सेवन से बी को हम मिला देते हैं। अभी हमने ए सेवन से बी को मिला दिया है। अभी हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हमारा स्टेप रहेगा, तो देखिए यहाँ पर जो हमारा बड़ा पार्ट है वो क्या है, हमारा फोर है। क्या है हमारा, फोर है। तो क्या करेंगे हम, ये हम देखिए कोई भी एक निश्चित दूरी यहाँ पर हम ले लेंगे, तो यानी कि एक निश्चित दूरी लेके एक छोटा सा चाप यहाँ पर लगाते हैं इस तरह से। यहाँ पर इस तरह से कोई भी एक चाप लगाएंगे ऐसे, और ऐसे लगाने के बाद में ये दूरी हम आपकी इसमें यानी कि प्रकार में इस तरह से भर लेते हैं। ये दूरी, ये दूरी हमने भर ली है इस तरह से। तो वही अभी इससे पहले जो हमने चाप लगाया है सबसे पहले वही एक पर दोबारा से देखिए आप, यहाँ से कोई एक निश्चित दूरी भर करके हमने एक चाप लगाया इस तरह से, तो सेम चाप हम बी बिंदु पर एक यहाँ पर इस तरह से लगाते हैं। और फिर अभी हम क्या करना है कि ये जो दूरी है, ये इतनी जो दूरी है हम प्रकार में इस तरह से इसमें भर लेंगे, और यहाँ से अभी हम एक चाप काटते हैं इस तरह से, इस तरह से हम एक चाप काटेंगे, ये वाला चाप। अभी हमें क्या करना है कि ए फोर से, क्योंकि हमारा बड़ा पार्ट फोर है, तो ए फोर से इस भाग को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे। आप यदि ध्यान से देखेंगे तो ये जो लाइन होगी ये हमारी इसके बिल्कुल पैरेलल आएगी। तो यहाँ पर कोई एक बिंदु हम सी दे देते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ देखेंगे कि जो सी बिंदु होगा वो ए बी लाइन को दो भागों में विभक्त कर दिया है, जिसका पहले का अनुपात आपका फोर होगा और दूसरे का अनुपात आपका क्या होगा, थ्री होगा। अब इसी चीज़ को हमें स्टेप्स में लिखना है कि सबसे पहले चरण नंबर वन क्या लिखेंगे। चरण नंबर वन में मैं लिखना ही रहा हूँ, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले ए बी रेखाखंड खींचते हैं, कितना 5.8 सेंटीमीटर का। फिर ए बिंदु से एक न्यून कोण बनाती हुई एक किरण हम खींचते हैं, जिसको सात बराबर भागों में बांटते हुए चाप से काटा जाता है। फिर हम ए सेवन को बी से मिलाते हैं। नेक्स्ट स्टेप उसके बाद में फिर हम क्या करेंगे कि ए बी के यानी कि जो ए सेवन बी है इसके पैरेलल हम एक लाइन खींचेंगे, मतलब एक रेखाखंड ये हमारा खींचा जाएगा लाइन जो कि ए फोर सी रहेगी, जो कि ए बी के सी बिंदु पर यानी कि चार अनुपात तीन में विभक्त करती है। ये हमें क्या लिखना है, अपनी रचना में हमें स्टेप वाइज स्टेप हमें लिखना है। अभी यदि हमें इसकी जांच करनी है, देखिए यदि हमें इसकी क्या करनी है, जांच करनी है, तो जांच करने के लिए क्या कर सकते हैं हम, तो इसमें जांच करने के लिए या फिर इसी को औचित्य भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, औचित्य भी बोलते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले देखो त्रिभुज, यहाँ एक बार देखेंगे हम कि हमारा जो त्रिभुज है ए A C A four, A C A four व त्रिभुज ए बी ए सेवन में। तो हम क्या देख रहे हैं कि ए फोर सी यानी कि ए फोर सी हमारी क्या है पैरेलल किसके, बी ए सेवन के हमारी क्या है पैरेलल है। तो इसमें हम थेल्स प्रमेय का यूज़ करते हुए भी इसका रेशियो निकाल सकते हैं। तो देखो थेल्स प्रमेय का यदि हम यूज़ करते हैं तो देखो किसी त्रिभुज में तो थेल्स प्रमेय से, तो थेल्स प्रमेय क्या बताती है हमारी, हमें बताती है कि A A four A A four upon A four A seven A four A seven is equal to क्या होगा, A C, A C upon C B, A C upon C B. और देखिए ए ए फोर का जो अनुपात अभी हमारे पास आया वो कितना आया, यहाँ तक फोर है, यहाँ तक हमारे कितने हैं थ्री पॉइंट है, तो ये हमारा आ गया कितना आया फोर अपॉन थ्री। क्या आ गया हमारा फोर अपॉन थ्री। तो यानी कि रेशो हमारा क्या आया फोर अपॉन थ्री। या फिर ऐसे लिख सकते हैं ए ए फोर अनुपात A four A seven is equal to क्या होगा four ratio four ratio three, या फिर बोल सकते हैं कि A C ratio C B is equal to four ratio three. अभी यदि हमें एग्जैक्टली हमें माप, देखो माप भी ज्ञात करना है, अभी आपको बताया था कि इसकी माप कितनी होगी, तो इसकी माप भी हम यहाँ से देख सकते हैं कि इसकी माप कितनी होगी। तो इस माप को देखने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले आप खुद ही देखिए इसकी माप देखने के लिए क्या करेंगे हम कि सबसे पहले एसी को यहाँ तक हम इसको लाएंगे और आप यहाँ पर देखेंगे एसी को एग्जैक्टली यदि नापते हैं तो हमारी आ रही है एसी का मान थ्री पॉइंट थ्री। कितना मान आ रहा है, माप, माप में क्या आएगा हमारा एसी का मान कितना आया थ्री पॉइंट थ्री, तो थ्री पॉइंट थ्री आया। अब यहाँ से देखिए सी बी का मान कितना आएगा, तो जब हम सी बी को यहाँ से माप करते हैं तो ये हमारा आएगा टू पॉइंट फाइव। क्या आएगा सी बी का मान, सी बी का मान आएगा टू पॉइंट फाइव, और दोनों को ऐड करते हैं तो हमारा आ जाएगा पूरा ए बी का मान कितना आ जाएगा फाइव पॉइंट एट, जो कि बिल्कुल हमारा एग्जैक्ट आ रहा है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन को कंप्लीट करना है आपका, एकदम बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और ये दो नंबर का क्वेश्चन आपका पूरा हो जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो का लिंक अपने सभी फ्रेंड्स के पास में शेयर कर देना है, सो that सभी स्टूडेंट्स इस प्लेटफॉर्म से जल्दी से जल्दी जुड़ जाए। अभी क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में आप यहाँ देखेंगे इसका क्या पार्ट है, इसमें क्या करना है, सभी खंड करने हैं। तो इसमें क्या लिखा गया है देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़ लेते हैं कि ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योगफल सत्ताईस है और गुणनफल क्या है वन एटी टू है। तो चलिए भाई सबसे पहले इसको करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ चीज़ें माननी पड़ेगी। तो मान लेते हैं हम, माना कि एक संख्या, एक संख्या हमारी क्या है, ए है, ए है, तथा दूसरी संख्या, तथा दूसरी जो संख्या है उसको मैं क्या मान लेता हूँ, बी है। तो देखिए अभी हम क्या लिखेंगे कि प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार, तो प्रश्न के अनुसार हमें क्या दिया है कि दोनों संख्याओं का योग, देखिए यहाँ दोबारा से देख लीजिए, दोनों संख्याओं का योगफल कितना दिया है, 27, और उनका गुणनफल क्या दिया है, 182 दिया है। तो देखिए, तो इनका मतलब है प्रश्न के अनुसार दोनों का योगफल यानी कि ए प्लस बी बराबर कितना दिया है, 27, और उनका गुणनफल ए इंटू बी ये मान दिया है कितना, 182। तो अभी देखिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि हम जानते हैं, हम जानते हैं, देखिए एक एल्जेब्रिक जो एक्सप्रेशन होता है उसके अकॉर्डिंग ये होता है हमारा ए माइनस बी का यदि मैं होल स्क्वायर करूँ तो ये whole square A plus B के होल स्क्वायर और माइनस फोर ए बी के बराबर होता है। देखिए यदि हम इसको खोलेंगे ना तो A square plus B square plus two A B आएगा। अब two A B minus four A B, यहाँ पे बी है, यहाँ पर क्या है हमारा बी, फोर ए बी के बराबर होता है। तो फोर ए बी यानी कि में से टू ए बी घटेगा तो हमारा माइनस टू ए बी आ जाएगा जो कि इसके बराबर आ जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू पुटअप करनी है बस। यहाँ पे देखिए इसकी वैल्यू क्या है ट्वेंटी सेवन, तो इसका whole square minus four into इसकी वैल्यू वन एट्टी टू यहाँ रख दीजिए। तो यहाँ से ए माइनस बी का होल स्क्वायर इजकल टू, देखो ट्वेंटी सेवन का हम वर्क करेंगे तो सेवन ट्वेंटी नाइन आता है और माइनस इसका गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ, आठ चौक बत्तीस, दो और ये आ गया सात, यानी कि सात सौ अट्ठाईस। तो ये आ जाएगा आपका वन, यानी कि A minus B is equal to यहाँ से आपका आ जाएगा वन निकल करके, यानी कि प्लस माइनस वन आएगा, लेकिन हम माइनस को लेते नहीं तो वन लेंगे। तो इस तरह से माइनस ये वैल्यू आई और ए प्लस बी की वैल्यू आई हमारी ट्वेंटी सेवन। अब देखिए सीधे सीधे हम ए और बी का मान भी निकाल सकते हैं। यदि देखिए हमें ए का मान डायरेक्ट निकालना तो क्या करते हैं हम कि दोनों संख्याओं को जोड़ दो और बाई टू कर दो, तो यानी कि twenty seven plus one by two यानी कि आपका ट्वेंटी एट बाई टू यानी कि आपका आ जाएगा फोर्टीन। तो ए का मान फोर्टीन आ गया। इसी तरह से बी का मान निकालना है तो क्या करेंगे, दोनों का अंतर ले दो, अंतर क्या होगा सत्ताईस माइनस वन अपॉन टू यानी कि छब्बीस बटे दो यानी कि आपका आ जाएगा थर्टीन। तो ए का मान फोर्टीन और बी का मान क्या आ गया थर्टीन, यानी कि पहली संख्या हमारी क्या आ गई फोर्टीन और दूसरी संख्या हमारी क्या आ गई थर्टीन। फोर्टीन और थर्टीन यानी कि दोनों संख्याओं का मान हमारा निकल आया है। यही इस क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तब तक आप वीडियो को शेयर करते रहिए, क्योंकि जितना वीडियो को शेयर करेंगे, जितने स्टूडेंट्स इस प्लेटफॉर्म से जुड़ेंगे, उतने ही स्टूडेंट्स को इसका लाभ पहुंचेगा। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देखेंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ देखिए ये है आपका बहुत ही अच्छा प्यारा क्वेश्चन है और चार नंबर का क्वेश्चन है। ये अभी चार नंबर के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं, तो ये भी चार नंबर का क्वेश्चन था जो अभी हमने कराया है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और इसमें क्या पूछा गया है कि इसमें एक चीज़ को हमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि उस रेखा पर जो अक्षों से ए तथा बी अंतःखंड काटती है, मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई यदि पी है तो सिद्ध करना है one upon P square equal to one upon A square plus one upon B square. बहुत ही अच्छा प्यारा क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को देखो बड़े ही ईजी वे से हम समझेंगे। तो ये हमारा होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का ख पार्ट। तो अभी देखिए इसमें क्या होगा कि उस रेखा पर जो अक्षों से ए तथा बी अंतःखंड काटती है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। इस तरह से हम क्या करते हैं, एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा एक्स अक्ष है, ये हमारा एक्स डैश है, ये हमारा वाई एक्सिस, ये वाई डैश है। तो देखिए एक रेखा इस तरह से काटती है, अंतःखंड काटती है। तो ये मान लेंगे हम यहाँ से ए एक्स को ए पर काटती है और वाई को यानी कि बी, वाई पर हमने बी ले लिया और एक्स पर। तो अब यहाँ पर यदि मैं मूल बिंदु ओ मानता हूँ तो इसके निर्देशांक कितने होंगे, मूल बिंदु के तो जीरो जीरो होते हैं। तो ए चले और ए के बाद में ए जीरो होंगे और यहाँ से पहले हम बी चले यानी कि जीरो बी होगा। तो अभी एक चीज़ देखिए यहाँ से क्या बोला है कि मूल बिंदु से इस पर क्या डालते हैं, लंब। ये लंब डाला मूल बिंदु से इस पर और इस लंब का मान दिया है पी। तो इसका नामकरण कर लेते हैं। तो इसका नामकरण करेंगे तो यहाँ पर चलो मैं कुछ और भी मान लेता हूँ, ओ पी, ओ पी और यहाँ मान लेता हूँ आपका क्यू और इसको मान लेता हूँ आपका आर, ठीक है ना, ओ पी क्यू आर इस तरह से मान लेता हूँ। तो अभी देखिए हमें क्या करना है इसमें, सबसे पहले ये हमारा पी है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जब हमने लंब डाला तो इसका मतलब ये 90 हो गया। तो यहाँ पर यदि मैं मान लेता हूँ कि एंगल पी ओ क्यू या पी क्यू ओ, तो यहाँ मान लेता हूँ कि माना कोण पी क्यू, पी क्यू ओ, ये वाला कोण पी क्यू ओ, इसका मान मैं मान लेता हूँ कि इसका मान क्या है, थीटा। ये यदि मान लिया मैंने, क्या माना यहाँ पर, थीटा मान लिया। अब देखिए यदि ये थीटा है तो ये पूरा 90, ये पूरा 90, तो ये एंगल कितना होगा, ये एंगल होगा हमारा 90 माइनस थीटा। क्या होगा, 90 माइनस थीटा। बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि एकदम समझ में आ रहा होगा। यदि कोई स्टेप नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट में कमेंट लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमने इस तरह से कर दिया है। तो अब इसके बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ कोई हम दो त्रिभुज लेंगे। क्या लेंगे हम, दो त्रिभुज। तो त्रिभुज देखिए सबसे पहले ये वाले त्रिभुज में हम ले लेते हैं। देखिए इस त्रिभुज में ओ पी क्यू में, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे कि त्रिभुज ओ पी क्यू में। अब देखिए आपको पता होना चाहिए कि 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होती है, कर्ण, और इसका मान ए दिया है और ये भुजा हमारी क्या है, लंब। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसमें साइन थीटा लगा देते हैं। तो साइन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे कर्ण, यानी कि पी अपॉन ए। इस तरह से हम लिख सकते हैं पी अपॉन ए। तो साइन थीटा की वैल्यू हमारी क्या है, पी अपॉन ए, इसको इक्वेशन नंबर वन लिख लेते हैं। अभी देखिए इस त्रिभुज में लगाओ, त्रिभुज O P O, O P R में, तो अब लिखेंगे त्रिभुज ओ पी आर में। अब ओ पी आर में भी देखो यहाँ पर लगा दो, ये हमारा क्या होगा भाई साइन, इसमें भी साइन लगा के देखो तो ये हो जाएगा साइन 90 माइनस थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, तो लंब तो ये रहेगा और कर्ण ये रहेगा, तो लंब यानी कि पी अपॉन कर्ण का मान हो जाएगा बी। तो देखिए sine theta minus sine 90 minus theta बराबर क्या होता है कोस थीटा, और कोस थीटा बराबर हो गया हमारा P upon B. This is your equation number two. अब देखिए हमारे एक ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी है, तो ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी क्या होगा हम जानते हैं। देखिए हम जानते हैं क्या है ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी कि sine square theta plus cos square theta equal to क्या होता है वन। दोनों की वैल्यू इसमें पुटअप कर दीजिए, तो साइन का मान क्या है पी अपॉन ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ से कोस का मान क्या होगा पी अपॉन बी का होल स्क्वायर हो जाएगा और इक्वल टू वन। तो ये अभी यहाँ से पी स्क्वायर आएगा तो पी स्क्वायर को कॉमन ले लीजिए, तो ये आ जाएगा one upon A square plus one upon B square और इक्वल टू ये हो जाएगा वन। और यदि मैं इसको सीधे सीधे one upon A square plus one upon B square equal to करना चाहूँ तो पी स्क्वायर इसके नीचे चले जाएगा, तो वन अपॉन पी स्क्वायर। यही हमें सिद्ध करना था, यही हमें क्या करना था, सिद्ध करना था। तो यहाँ इससे पहले एक बार हम लिख सकते हैं, सिद्ध करना है तो सिद्ध करना है हमें क्या सिद्ध करना था कि one upon P square equal to one upon A square plus one upon B square. यही हमें सिद्ध करना था जो कि हमने सिद्ध कर दिया है। और इस तरह से बहुत ही आसान वे में हमने इस क्वेश्चन को कर दिया है। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर करते रहिए सो that सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो सेशन से जुड़ पाएँ। तो वीडियो यदि पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है, आपके लिए हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक भी कीजिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, वो ऐसे ही भूल जाते हैं, तो वीडियो को लाइक करना भूलना नहीं है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपका गैप आर्ट देखिए इसका क्या है, फिफ्थ का गैप आर्ट कि एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की परिधि दी है 24 सेंटीमीटर। क्या दी है, लंबवृत्तीय शंकु के आधार की परिधि कितना दिया है, 24 पाई सेंटीमीटर दिया है, 24 पाई सेंटीमीटर दिया है। और यहाँ पर फिर क्या दिया है, ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 5 सेंटीमीटर है, तो शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। तो ये है पांचवें का गैप पार्ट, यानी कि फाइव का थर्ड पार्ट है। तो फाइव का थर्ड पार्ट देखो किस तरह से हम इस क्वेश्चन को लगाएंगे। तो इस क्वेश्चन को देखिए, तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर हमें दिया है एक लंबवर्तीय शंकु, ये कोई शंकु दिया है, शंकु लंबवर्तीय शंकु, इस तरह से मैं मान लेता हूँ कोई शंकु है। तो यहाँ पर इसकी जो परिधि है, ये परिधि का मान दिया है 24 पाई सेंटीमीटर। कितना दिया है, 24 पाई सेंटीमीटर।
तो यदि आपको देखेंगे कि शंकु का जो आधार है वो क्या होता है, वृत्ताकार होता है। तो इसका मतलब है शंकु का आधार वृत्ताकार है और वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर होती है। क्या होती है वृत्त की परिधि, टू पाई आर, यानी कि टू पाई आर का मान किसके बराबर होगा यहाँ पर, ट्वेंटी फोर पाई के। किसके बराबर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर पाई के। तो पाई से आपका पाई कट जाएगा, यानी कि टू are is equal to क्या होगा, ट्वेंटी फोर, या are is equal to आपका आएगा ट्वेंटी फोर बाई टू, यानी कि आपका आ जाएगा यहाँ पर ट्वेल्व। क्या आ जाएगा आपका यहाँ पर, ट्वेल्व आ जाएगा। तो आर की वैल्यू ट्वेल्व आ गई, यानी कि शंकु की जो त्रिज्या है वो त्रिज्या कितनी आ गई यहाँ पर, ट्वेल्व आ गई। और इसमें क्या दिया है हमें, हमें दिया है इसकी ऊंचाई भी दिया है एच का मान। इस एच का मान कितना दिया है, हमें दिया है पाँच सेंटीमीटर। तो अभी हमें क्या निकालना है, शंकु का आयतन। तो बहुत ही आसान है, तो शंकु का आयतन, शंकु का आयतन बराबर क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. ये सीधा सीधा फॉर्मूला होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो वन अपॉन थ्री पाई का मान, पाई का मान बाईस बटे सात रख सकते हैं, इंटू आर का मान यहाँ से कितना आया बारह गुणा बारह और गुणा एच का मान अभी हमें बताया है पाँच सेंटीमीटर। तो देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें कटेगी तो काट लेते हैं, तीन चौके बारह और बाकी की गुणा कर देते हैं पाँच चौके बीस, यानी कि बाईस गुणा बीस गुणा बारह बटे सात। थोड़ा सा और इसको सोल्व कर लेते हैं, बाईस गुणा बारह जीरो जीरो, बारह दूनी चौबीस बटे सात। तो इस तरह से इसको सोल्व करेंगे तो जैसे इसकी मल्टीप्लाई करेंगे और सेवन से भाग देंगे, मैं डायरेक्ट थोड़ा सा लिख रहा हूँ सो that video काफ़ी लंबा ना हो, तो ये आ जाएगा आपका seven fifty four point two eight centimetre cube, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या निकाला है, आयतन निकाला है। तो अभी इस तरह से हमने ये क्वेश्चन को कर पाए हैं। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इसका जो फोर्थ पार्ट है वो देखते हैं। फोर्थ पार्ट बहुत ही अच्छा पार्ट है। तो यहाँ देखिए फोर्थ पार्ट आपका जो सांख्यिकी से रिलेटेड है। और देखिए फोर्थ पार्ट क्या दिया है इसमें, यहाँ पर देखिए कि निम्नलिखित बंटन एक मोहल्ले के बच्चों के दैनिक जेब भत्ता को दर्शाता है और माध्य जेब भत्ता यानी कि अट्ठारह रुपया हो तो बारंबारता यानी कि एफ का मान हमें ज्ञात करना है। तो देखिए एफ का मान ज्ञात करना है तो इसके लिए बहुत ही आसान है। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें इसका एक छोटा सा टेबल बना लेते हैं। यहाँ पर देखो इस अननोन बारंबारता का मान हमें क्या निकालना है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले ये जो टेबल है इसको मैं इस तरह से यानी कि खड़ी टेबल के रूप में मैं इसको लिख लेता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है फाइव, फाइव का जो फोर्थ पार्ट है इस तरह से है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लेंगे हम दैनिक भत्ता, यानी कि जो हमारा दैनिक भत्ता है इस तरह से, और यहाँ पर एक ऐसे लाइन खींचेंगे। फिर उसके बाद में क्या आएगा हमारा बच्चों की संख्या, बच्चों की संख्या जो कि आपकी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है, यानी कि एफ होती है, बारंबारता होती है। और उसके बाद हमें निकालना है मध्यमान। मध्यमान यानी कि जो हमारा वर्ग अंतराल दिया होता है उसका मध्य मान यानी कि मध्य वैल्यू उसकी निकालनी पड़ती है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले वर्ग अंतराल क्या दिया है, ग्यारह से तेरह, उसके बाद तेरह से पंद्रह, उसके बाद पंद्रह से पंद्रह से सत्रह, सत्रह से उन्नीस, और फिर उसके बाद में उन्नीस से आपका इक्कीस, और इक्कीस से आपका क्या दिया तेईस, और फिर एक और दिया है तेईस से आपका पच्चीस। तो इस तरह से ये जो दिया है इसको हम टेबल के रूप में बना लेते हैं। तो देखिए इसकी जो वैल्यू दी है, इसकी वैल्यू कितनी दी है, यहाँ पर देखेंगे सात, यहाँ से छः, यहाँ पर नौ, यहाँ पर तेरह, यहाँ पर एफ, और यहाँ पर आपकी आएगी फाइव, और यहाँ पर आएगी आपका फोर। तो इस तरह से ये हमारा ये वैल्यू दी है। अब क्या करना है भाई हमें, हमें इसका मध्य वैल्यू निकालनी है। तो देखिए ग्यारह प्लस तेरह की मध्य वैल्यू कैसे निकालेंगे, ग्यारह प्लस तेरह बाई टू कर देते हैं, यानी कि ग्यारह प्लस तेरह यानी कि ट्वेंटी फोर बाई टू यानी कि कितना आ जाएगा ट्वेल्व। इसी तरह से इसके बीच की वैल्यू क्या आएगी फोर्टीन, इसके बीच की वैल्यू सिक्सटीन, इसके बीच की वैल्यू एटीन, इसके बीच की वैल्यू ट्वेंटी, इसके बीच की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेंटी टू हो जाएगी, और यहाँ पर इसकी वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फोर। अभी हमें क्या करना है, एक और लाइन बढ़ाना है, और जिसमें हमें क्या करना है, एफ इंटू एक्स करना है, एफ इंटू एक्स करना है। तो जैसे हम एफ इंटू एक्स करते हैं तो देखो यहाँ पर आ जाएगा आपका एट्टी फोर और बारह सत्ते चौरासी होते हैं, और चौदह छिक्का भी कितना होता है, छः चौक चौबीस यानी कि दो आठ एट्टी फोर, और इधर इसी तरह से यहाँ पर आ जाएगा एक सौ चवालीस, और फिर तेरह की और अट्ठारह की मल्टीप्लाई करने के बाद में हमारा आएगा दो सौ चौंतीस, और यहाँ पर जब बीस की एफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी एफ आ जाएगा। सीधा सीधा इसकी तो मल्टीप्लाई है क्योंकि एफ अननोन वैल्यू है, और इसकी एक सौ दस आ जाएगा, बारह पंजे एक सौ दस, और यहाँ से चौबीस चौके कितने हो जाएंगे नाइन्टी सिक्स छियानवे, ठीक है। तो इस तरह से अभी हम एक लाइन यहाँ पर ऐसे खींचते हैं, और इसके बाद हम क्या करते हैं, इस सिग्मा एफ का मान निकालते हैं, यानी कि इसको जोड़ते हैं। तो जैसे हम इसको जोड़ते हैं तो हमारी वैल्यू आएगी फोर्टी फोर प्लस एफ, कितनी आएगी फोर्टी फोर प्लस एफ, क्योंकि एफ अननोन है। और यहाँ से यदि हम इसको पूरे को ऐड करते हैं तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, इसकी वैल्यू आएगी सेवन फाइव टू और प्लस आपका आएगा ट्वेंटी एफ, ठीक है ना। तो अभी ये हमारी वैल्यू किसका मान आया, सिग्मा एफ एक्स का मान आया, और ये वैल्यू किसकी वैल्यू आई, सिग्मा एफ की वैल्यू आई। तो अभी हम जानते हैं जो माध्य का सूत्र होता है, तो माध्य बराबर क्या होता है, माध्य बराबर क्या होता है, ये होता है वह sigma F X upon sigma F. तो देखिए वैल्यू रख दीजिए, और माध्य का मान हमें दिया भी है, हमें कितना दिया माध्य का मान अट्ठारह दिया है। तो इस सिग्मा एफ एक्स की वैल्यू क्या होगी सात सौ बावन और प्लस ट्वेंटी एफ और अपॉन यहाँ से आ जाएगी आपका फोर्टी फोर प्लस एफ। अभी क्या करना है, अभी हमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर देनी है, इसके नीचे वन रखो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जैसे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो अट्ठारह की और चवालीस की जब गुणा करेंगे तो ये आएगी आपकी सेवन नाइन टू और प्लस यहाँ से आपकी अट्ठारह एफ आ जाएगी और is equal to seven five two और प्लस आपके ट्वेंटी एफ है। तो ये देखिए एफ वाले को इधर भेज दीजिए और इसको इधर ले आइए, तो सेवन नाइन टू आपको दिखाई दे रहा होगा, seven nine two minus seven five two is equal to क्या होगा, twenty F minus eighteen F. तो यहाँ से देखो इसमें से जब हम इसको घटाएंगे तो कितना आएगा हमारा, फोर्टी आ जाएगा और forty is equal to two F. तो यहाँ से या एफ is equal to क्या होगा, फोर्टी अपॉन टू, इससे इसको भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, ट्वेंटी आ जाएगा, जो कि हमें यही वैल्यू निकालनी थी। And this is the answer of our question. ये हमारे क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अभी हम, अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और वीडियो को यदि आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, सो that आपको नेक्स्ट वीडियो जल्दी से जल्दी मिलेगी, क्योंकि यदि वीडियो पर आपका पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता है तो नेक्स्ट वीडियो भी फटाफट आपको मिलती रहेगी। तो अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के कुछ, अ, क्वेश्चन कुछ पार्ट देख लेते हैं, सो that video काफ़ी लंबा ना हो, फिर नेक्स्ट वीडियो पार्ट में ही हम कराएंगे। अभी देखिए यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को ले रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स को ले रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में सबसे पहले यहाँ देखिए एक दो क्वेश्चन इसका देख लेते हैं सिक्स का। तो यहाँ देखिए क्या है कि दो क्रमागत धनात्मक सम संख्याओं के वर्गों का योगफल हमें दिया है टू फोर्टी फोर। तो हमें क्या करना है कि संख्याएं ज्ञात करनी है कि भाई कौन सी संख्याएं होगी। तो देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको करने का तरीका क्या है। सबसे पहले यहाँ पर देखना होगा कि क्रमागत धनात्मक सम संख्याएं दी है और उनके वर्गों का योगफल कितना दिया है, टू फोर्टी फोर दिया है। तो संख्याएं ज्ञात करनी है। तो देखिए सबसे पहले हम मान लेते हैं कि माना दो, दो क्रमागत, क्रमागत धनात्मक सम संख्याएं, धनात्मक जो सम संख्याएं हैं वो मैं मान लेता हूं कि हमारी एक संख्या क्या है, x है, तथा दूसरी संख्या क्या है, x प्लस टू है। एक संख्या x है और दूसरी संख्या x प्लस टू है। तो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या बोलता है भाई, प्रश्न के अनुसार क्या बोलता है कि इनके वर्गों का योगफल, तो x का वर्ग करो एक्स स्क्वायर और x प्लस टू का वर्ग करो x प्लस टू का whole square is equal to two forty four. अभी क्या कर दीजिए, इसका वर्ग खोल दो, तो x square plus a plus b के होल स्क्वायर से खोल दीजिए, तो एक्स स्क्वायर प्लस आपका यहाँ फोर आ जाएगा, प्लस दोनों की गुणा का डबल यानी कि four x is equal to two forty four. X square और एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, टू एक्स स्क्वायर प्लस के four plus four x is equal to two forty four. तो इस तरह से इसको हम इधर लेके आ जाते हैं, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस के फोर एक्स और यहाँ पर प्लस का फोर माइनस के two forty four is equal to zero. Two forty four में से फोर आपका घट जाएगा तो क्या बचेगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस के फोर एक्स और यहाँ पर माइनस का टू फोर्टी is equal to क्या आ जाएगा, जीरो। दो से कर दीजिए भाग, दो से भाग कर देते हैं। तो जैसे दो से भाग करेंगे तो क्या आएगा हमारा x square plus two x और माइनस ये आ जाएगा one twenty is equal to zero. अभी देखिए यहाँ पर द्विघात समीकरण बन गई है। तो द्विघात समीकरण को हल करने का तरीका बताया हुआ है कि जो लास्ट की संख्या होती है इसके ऐसे दो पार्ट करते हैं, ऐसे दो टुकड़े करते हैं जिनका जो गुणनफल है वो ये संख्या हो और जिनका जो अंतर है वो ये बीच वाली संख्या हो। तो देखिए वन ट्वेंटी के दो टुकड़े आप कर सकते हैं, ट्वेल्व इंटू टेन, क्योंकि ट्वेल्व माइनस टेन जो इनका अंतर है वो क्या आ रहा है हमारा दो। तो यहाँ पर इसकी जगह क्या रख सकता हूँ, एक्स स्क्वायर की जगह twelve x minus ten x और माइनस का one twenty is equal to zero. यहाँ से देखिए एक्स कॉमन ले लो तो हमारा बचेगा x plus twelve minus ten common लेंगे तो क्या बचेगा x plus twelve is equal to zero. तो एक्स प्लस ट्वेल्व इज यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ आ जाएगा x minus ten is equal to zero. देखिए एक्स प्लस एक बार इसको बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी माइनस के ट्वेल्व और एक बार इसको जीरो के बराबर रखेंगे तो वैल्यू आएगी एक्स is equal to ten. तो हमें क्या लेना है, पॉजिटिव वैल्यू और निगेटिव वैल्यू को हम नेगलेक्ट कर देते हैं, तो केवल पॉजिटिव वैल्यू लेंगे। अब पॉजिटिव वैल्यू लिया तो हमारी संख्याएं क्या मान रखी थी हमने, हमने संख्या मानी थी एक्स और एक्स प्लस टू। तो अभी हम लिख सकते हैं कि धनात्मक सम संख्याएं, धनात्मक सम संख्याएं क्या निकल के आएगी हमारी, एक तो आएगी x का मान दस और दूसरा x प्लस टू यानी कि दस प्लस दो is equal to बारह। तो संख्याएं क्या आई हमारी दस और बारह, ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को भी कर पाए हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बिल्कुल समझ आ रहा होगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। तो हम क्या करते हैं कि अभी इन क्वेश्चंस को इसी वीडियो तक सीमित रखते हैं और फिर नेक्स्ट जो क्वेश्चंस आएंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे, क्योंकि आधा घंटे की वीडियो हो चुकी है। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी क्वेश्चन को कवर करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, यानी कि तीन पार्ट में इस क्वेश्चन को, पेपर को हम सोल्व कर रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाता है, वीडियो अपलोडिंग करने में भी प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए आपको नेक्स्ट पार्ट में ये वीडियो मिलेगा। तो चलिए सभी स्टूडेंट्स का पुनः मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और thanks for watching this video session. आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for watching this video.